नमस्कार, मैं सुदीपा, BABA RASHTRIYA NEWS में आपका स्वागत है। इजरायल के एयर स्ट्राइक से गाजा में त्राहिमाम, अस्पताल पर हुए हमले में 500 लोगों की मौत। गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि गाजा सिटी के एक अस्पताल पर इजरायल के एक हवाई हमले में कम से कम 500 लोगों की मौत हो गई है। हमले के वक्त अल अहली अस्पताल में सैकड़ों लोगों ने शरण ली हुई थी। द एसोसिएटेड प्रेस को भेजी गई तस्वीरों में अस्पताल के हॉल में आग लगी हुई, टूटे हुए कांच और क्षत विक्षत शव देखे गए। अभी इजरायली सेना ने इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। हमास के हमले के बाद इजरायली फिलिस्तीन के बीच जारी जंग में एक बड़ी तबाही का मंजर सामने आया है। इजरायल के एयर स्ट्राइक से गाजा में त्राहिमाम मच गया है, क्योंकि गाजा के अस्पताल पर हमले में करीब 500 लोगों की मौत हो गई है। यह जानकारी समाचार एजेंसी एपी ने गाजा के हेल्थ मिनिस्ट्री के हवाले से दी है। हालांकि इजरायली डिफेंस फोर्स यानी आईडीएफ प्रवक्ता का कहना है कि अल अहली बैप्टिस्ट अस्पताल में क्या हुआ, इसके बारे में उन्हें अब तक कोई जानकारी नहीं है। समाचार एजेंसी अल जजीरा के मुताबिक गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि गाजा सिटी के एक अस्पताल पर इजरायल के एक हवाई हमले में कम से कम 500 लोगों की मौत हो गई है। हमले के वक्त अल अहली अस्पताल में सैकड़ों लोगों ने शरण ली हुई थी। द एसोसिएटेड प्रेस को भेजी गई तस्वीरों में अस्पताल के हॉल में आग लगी हुई, टूटे हुए कांच और क्षत विक्षत शव देखे गए। अभी इजरायली सेना ने इस पर कोई टिप्पणी नहीं की है। इससे पहले फिलिस्तीनी स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि 7 अक्टूबर से लेकर अब तक गाजा में इजरायली हमले में 3000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 12,500 लोग घायल हो चुके हैं। मंत्रालय ने कहा कि इसी अवधि के दौरान वेस्ट बैंक में इकसठ फिलिस्तीनी भी मारे गए, जबकि 1250 घायल हुए। इससे पहले इजरायल ने खुद कहा था कि उसने मंगलवार को दक्षिणी गाजा के इलाकों में बमबारी की, जहां इसने फिलिस्तीनी को अपने संभावित हमले से पहले क्षेत्र खाली करने को कहा था। हमले में कई लोग मारे गए हैं। इजरायल ने कहा कि हमला हमास आतंकियों को लक्षित था, जिसका इस क्षेत्र पर शासन है। बता दें कि पिछले हफ्ते इजरायल पर किए गए हमास के बर्बर हमले के बाद से गाजा में पानी, ईंधन या खाद्यान्नों की आपूर्ति नहीं की जा रही। वहीं मध्यस्थों को क्षेत्र में परेशान लाखों नागरिकों, सहायता समूहों और अस्पतालों को राहत सहायता मुहैया कराने के लिए गतिरोध तोड़ने में संघर्ष करना पड़ रहा है। इस बीच अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन क्षेत्र का दौरा करने के लिए तैयार हैं और वह विश्व के नेता युद्ध को एक व्यापक क्षेत्रीय संघर्ष में तब्दील होने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका की मध्य कमान के प्रमुख जनरल एरिक कुरिला बुधवार के बाइडन के दौरे से पहले इजरायली सैन्य अधिकारियों के साथ बैठक के लिए तेल अवीव पहुंच गए हैं। बाइडन क्षेत्र में संघर्ष फैलने की आशंका के बीच अरब मुल्कों के नेताओं से मिलने के लिए जॉर्डन की भी यात्रा करेंगे।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।